हलो बच्चों, लेट्स रेट दा क्वेशन, दे रीडिंग ओफ एमिटर इन दा सर्किट शोन विल बी, सो बच्चों यहां गिवन है हमें एक इंड़क्टर, जिसके लिए गिवन हमें इंड़क्टिव रियक्टंस अज फाइव ओम, देन केपैसिटर, जिसके लिए केपैसिटिव रियक्टंस गिवन है हमें 5 ओम, रेजिस्टंस इसकी वैल्यू गिवन 55 ओम, और इनको कनेक्ट किया गया है एक AC सोर्स के साथ में, हमें फाइंड करना है कि एमिटर की रेडिंग क्या होगी, हमें यहां से करेंट आए की वैल्यू को फाइंड करना है, तो बच्चों सबसे पहले जब हम इस सर्केट में चेक करें, तो जो वोल्टेज एक्रॉस L एंड C होगा, इसका जब फेजर डाइग्राम बनाएंगे, तो इस VL is represented on positive y-axis and VC is represented on negative y-axis और यहां आ जाएगी current, तो हम देख सकते हैं कि VL current से lead करता है πाई बाई 2 radian से, और VC के मामले में हम देख सकते हैं कि I lead करता है VC से πाई बाई 2 radian से, तो बच्चों यहां से हमें जो net voltage मिलेगा, that will be VL minus VC, तो it means हमें यहां जो impedance मिलेगा, that will be XL minus XC, अब जो हमें impedance of the circuit मिलेगा, that will be square root of R square, plus within bracket XL minus XC bracket square, सुबच्चों values put कर देंगे, R की value है 55, so this is 55 square, plus XL and XC दोनों की ही value 5 है, तो यह हो जाएगा 0, सो हमें impedance Z की value मिल जाएगी यहां 55 ohm, अब हम देख सकते हैं कि जो हमें current I मिलेगी by ohms long, that will be V divided by the impedance, जो की total यहां पर resistance के equal है, so this will be 110 divided by 55, so current in the circuit is 2 ampere, सुबच्चों correct option हो जाएगा option A, thank you.